नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त Priya आपके ही channel DIY things with Priya में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, वीडियो का थंबनेल देखकर आपको पता ही चल चुका होगा कि आज का जो टॉपिक है हमारा वो नवंबर मंथ में जो है कौन-कौन से वेजिटेबल आप ग्रो कर सकते हैं उसी के ऊपर है। तो उसी के बारे में मैं जो है आज आपको बताने वाली हूँ। इससे पहले जो है दोस्तों आपके साथ मैंने आप विंटर में या नवंबर मंथ में आप कौन से जो है सीड्स फ्लावर के लगा सकते हैं वो बताया था। तो अगर आपको फ्लावर में भी इंटरेस्ट है या आप फ्लावर की जानकारी चाहते हैं तो उसका जो वीडियो का लिंक है वो मैं आई बटन में दे रही हूँ, तो वहाँ से आप जाकर जो है देख सकते हैं। तो आज का टॉपिक जो है वेजिटेबल के प्लांट के बारे में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों फर्स्ट जो हमारा जो वेजिटेबल का प्लांट है कोलराबी या गांठ गोभी, इसे नोल खोल भी बोला जाता है। ये काफ़ी जगह पे शायद ना भी मिले, लेकिन बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पर मिल भी जाती है, जैसे राजस्थान, पंजाब, इन सारे जगह पे काफ़ी अच्छे से ये मिल जाती है। और ये जो है जड़ों के ऊपर जो है गांठ की तरह होता है और उसी के ऊपर साइड से जो है लीव्स वगैरह निकलते हैं। तो वो जो जहाँ पर ये आपको बीच में जो फूला हुआ हिस्सा दिखता है इसी को ही गांठ गोभी बोल रहे हैं और इसी को ही जो सब्जी के रूप में खाया जाता है। और ये खाने में भी जो है बहुत ही स्वादिष्ट होता है दोस्तों। और इसे जो है सीड्स से बहुत ही इजीली आप ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों सेकंड जो हमारा वेजिटेबल का प्लांट है बीटरूट या चुकंदर, इसे जो है बीज से बहुत ही आसानी से आप उगा सकते हैं। हर एक बीज के बीच में जो है कम से कम चार से छः इंच का जो है फासला रखिए और उसके बाद एक के बाद एक जो है आप बीज बोइए, तो उस तरह से आपके जो बीटरूट का जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से उगाएगा। और इसकी जो पत्तियाँ और जो जड़ें हैं दोनों ही खाने के काम में लिया जाता है। आयरन का बहुत ही रिच स्रोत है और इसे जो है सलाद के रूप में भी बहुत ही ज़्यादा यूज़ में किया जाता है और सब्जियां भी इसकी जो है खाई जाती है। दोस्तों थर्ड जो हमारा प्लांट है टर्निप या शलजम या शलगम भी बोला जाता है। इसे भी जो है चुकंदर की तरह ही ये भी जो है ग्रो होता है और इसे भी सीड से ग्रो करना होता है। इनको भी लगाने के लिए आपको चार से छः इंच का हर बीज के बीच में जो है बीजों के बीच में गैप रखना पड़ेगा ताकि प्लांट के बीच में थोड़ा सा गैप रहे और सभी प्लांट जो है हेल्दी जो है बने। और इसे भी जो है आप सब्जी के रूप में या सलाद के रूप में खा सकते हैं। इसे वेल ड्रेन सॉइल की ज़रूरत होती है। दोस्तों फोर्थ जो हमारा वेजिटेबल का प्लांट है लहसुन या गार्लिक, इसे जो है आप बीज से तो उगा ही सकते हैं, साथ में घर पे अगर रखी हुई कोई लहसुन है उससे भी आप जो है एक एक कलियों को अलग करके अगर बोएंगे तो आपका जो प्लांट है बहुत ही आसानी से उगाएगा। इसको भी मॉइस्ट मिट्टी ही पसंद है। इसकी पत्तियों से आप चटनी वगैरह भी बनाकर खा सकते हैं। और ये जो है लहसुन जो है एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुणों के साथ साथ हार्ट के लिए भी बहुत ही सेहतमंद होता है।
दोस्तों फिफ्थ जो हमारा प्लांट है कॉलीफ्लावर या फूल गोभी, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है और इसे जो है दो बार उगाया जाता है। मतलब पहले आपको सीड से प्लांट बनाने पड़ेंगे और उसी प्लांट को जो है आपको दोबारा जो है कम से कम 12 से 15 इंच का जो है एक एक गोभी के बीच में जो है गैप रखते हुए बोना पड़ेगा ताकि आपको हेल्दी गोभी या फूल गोभी मिल पाए। इसे वेल ड्रेन सॉइल चाहिए, तो आप जब पॉट के लिए भी मिट्टी तैयार करें तो वेल ड्रेन सॉइल ही बनाइएगा। पहले फूल गोभी सिर्फ सफ़ेद कलर में ही मिलता था, पर अभी जो है फूल गोभी में काफ़ी सारे कलर आते हैं। इसमें आप देख सकते हैं पर्पल, येलो, ग्रीन सभी तरह के जो है फूल गोभी मिलते हैं। तो अगर आपको इस तरह के कलर वाइज जो है फूल गोभी के सीड्स मिले तो आप ज़रूर से इस तरह के भी लगा सकते हैं। दोस्तों सिक्स जो हमारा प्लांट है कैबेज या पत्ता गोभी, इसे भी आपको फूल गोभी की तरह दो बार ही उगाना है। पहले सीड से आपको प्लांट बनाने हैं और प्लांट को जो है कम से कम 10 से 12 इंच का फासला रखते हुए एक एक पौधे को जो है लगाना है। इसे भी वेल ड्रेन सॉइल ही पसंद है और इसमें जो है हरा, बैंगनी, लाल सभी तरह के कलर अभी मिल जाते हैं, तो आप भी ज़रूर से इसे भी लगा सकते हैं। दोस्तों सेवन जो हमारा प्लांट है कैप्सिकम या शिमला मिर्ची। शिमला मिर्ची या कैप्सिकम जो है काफ़ी खाने में स्वादिष्ट होता है और इसमें भी जो है पहले ये सिर्फ हरे रंग का ही मिलता था, अभी येलो, रेड, पिंक सभी तरह के कलर में मिल जाता है। तो अगर आप कलरफुल सब्जी बनाना चाहते हैं तो कैप्सिकम उसके लिए बहुत ही अच्छा और स्वादिष्ट जो है ऑप्शन है। ये भी जो है दोस्तों सीड से ग्रो होने वाला ही पौधा है, तो इसे भी आप इस समय जो है लगा सकते हैं। दोस्तों एट जो हमारा प्लांट है टोमेटो या टमाटर, इसे जो है आप सीड्स से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे नॉर्मल आप घर पे जो टमाटर होते हैं उनके सीड्स भी एक दिन धूप में दिखाने के बाद भी उससे भी जो है आप आसानी से लगा सकते हैं। टमाटर के पौधे में दोस्तों जो है मिलीबग्स लगना बहुत ही कॉमन समस्या होती है और जो है लीव्स कर्ल की समस्या भी बहुत ही कॉमन होती है। तो अगर मिलीबग्स का जो है प्रॉब्लम आपके प्लांट में है तो आप नीम ऑयल का छिड़काव कर सकते हैं। और दूसरे चीज़, अगर लीव कर्ल्स का कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसका कोई निदान नहीं है तो उस प्लांट को आप उखाड़ कर फेंक सकते हैं क्योंकि उसमें फ्रूट नहीं लगने वाला है। और दूसरी चीज़, इसमें जो है आप थ्री जी और फोर जी cuttings करके टाइम पर तो आप जो है बहुत ही अच्छे से जो है टमाटर जो है टमाटर के प्लांट से पा सकते हैं। दोस्तों नाइन जो हमारा प्लांट है ब्रोकली। ब्रोकली जो है वो ग्रीन कलर का होता है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी सब्जी होती है। इसे भी सीड से ग्रो करते हैं, फूल गोभी की तरह इसे भी दो बार लगाया जाता है। पहले आपको प्लांट बनाना पड़ेगा सीड से, उसके बाद जो है आपको एक एक प्लांट को जो है बोना पड़ेगा अलग-अलग करके।
दूसरी बात दोस्तों, जैसे फूल गोभी में एक बार फूल फूल गोभी का फूल जब हम काट लेते हैं तो दोबारा उसमें फूल नहीं आते, बट ब्रोकली में उसके बाद भी जो एक बार काटने के बाद भी आपके जो है ब्रोकली फिर से आ जाती है। दोस्तों टेंथ जो हमारा प्लांट है पीस या मटर, इसमें अनगिनत वैरायटीज़ होती है। ये बीजों से उगता है। मटर के फूल बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। ये फलियाँ जो है बहुत ही स्वादिष्ट होती है और सूखे मटर की सब्जी भी छोले, दाल इस तरह के बनाए जाते हैं और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है और ये एक वाइन है। दोस्तों इलेवेंथ जो हमारा प्लांट है कोरिएंडर या धनिया, आप इसे घर के धनियों से भी उगा सकता है। सिर्फ आपको इसे हल्का सा क्रश करना होगा ताकि ये दो टुकड़ों में बढ़ जाए धनिया, और उसके बाद उसे रात को जो है आप कम से कम पानी में भिगो दीजिए और उसके बाद आप दूसरे दिन जो इसे लगा सकते हैं। धनिया को चटनी की तरह भी खाया जाता है, सब्जियों में भी जो है खुशबू के लिए दिया जाता है और नॉर्मली भी इसका जो है सेवन किया जाता है। धनिया के फूल भी काफ़ी सुंदर होते हैं। दोस्तों ट्वेल्थ नंबर जो हमारा प्लांट है ऑनियन या प्याज, इसे आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और नहीं तो आप घर पे रखे हुए प्याज से भी जो इसे बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। लेकिन घर के प्याज से जब आप प्लांट लगाएंगे तो उससे आपको नए प्याज नहीं मिल पाएगा, आप सिर्फ उसकी पत्तियां और जो है उससे बीज बना पाएंगे। प्याज की पत्तियों से आप जो है सब्जी या पकौड़े वगैरह बनाकर भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। दोस्तों थर्टीन जो हमारा प्लांट है अमरंथस ग्रीन या चौलई साग, ये एक तरह का साग है। इसका पत्तियां जो है खाई जाती है और इसमें कलर दोस्तों लाल और हरे रंग का पाया जाता है। इसे भी जो है आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। इसके सीड पॉट बनने से पहले ही इसका जो है यूज़ किया जाता है खाने के तौर पर और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जो है पत्तियां ही खाई जाती है। दोस्तों फोर्टीन जो हमारा प्लांट है कैरेट या गाजर, इसे आप पाँच से छः इंच के पॉट्स में भी आसानी से उगा सकते हैं। इसे सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और गाजर को खाने के बाद जो टिप वाला हिस्सा आप फेंक देते हैं उसे भी आप चाहे तो दोबारा से उगा सकते हैं। गाजर के फूल भी काफ़ी सुंदर होते हैं और इसमें जो दोस्तों अभी काफ़ी कलर आ गए हैं, ऑरेंज, पिंक और रेड, रेड भी कलर इसमें मिल जाते हैं। दोस्तों फिफ्टीन जो हमारा प्लांट है पालक या स्पिनच, ये जो है इसकी पत्तियां बहुत ही ज़्यादा आयरन का स्रोत होता है और इसे जो है आप सीड से बहुत ही इजीली ग्रो कर सकते हैं और ये एक तरह का साग है, तो इसे ज़रूर से ही लगाइए अपने गार्डन में। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो कि आप नवंबर मंथ में कौन-कौन से जो है प्लांट जो है वेजिटेबल के वो ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ अगर आप सबसे पहले देखना चाहते हैं तो आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ बताना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर भी पूछ सकते हैं या बता सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप मुझे Instagram या फेसबुक में फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, तो वहाँ से आप जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ।